दोस्तों, केंद्र की मोदी सरकार ने केंद्रीय कर्मचारियों को बड़ा झटका दिया है। जी हाँ दोस्तों, केंद्रीय कर्मचारियों को एक बहुत बड़ा झटका मिला है। दरअसल कोरोना महामारी के दौरान केंद्रीय कर्मचारियों को रोका गया था 18 महीने का महँगाई भत्ता। जैसा कि आप सभी को पता है कि केंद्र सरकार ने यह फैसला लिया था कि जो केंद्रीय कर्मचारी हैं उसका जो महीने का जो 18 महीने का भत्ता है उसको रोक दिया गया था, नहीं दिया गया था। लेकिन अब 18 महीने पूरे होने के बावजूद भी इस भत्ते को जो है चालू नहीं किया गया है। सदन में एक लिखित प्रश्न के जवाब में केंद्र सरकार ने ये जानकारी दी है। केंद्र सरकार ने ये साफ कहा है कि कर्मचारियों और पेंशन भोगियों को उनका 18 महीने का बकाया डीए एरिया नहीं दिया जाएगा। इस तरीके से एक बार फिर से ये खबर सुर्खियों में है कि कैसे केंद्र सरकार ने केंद्रीय कर्मचारियों का जो भत्ता है उसको रोक दिया है और ये जो विषय है वो काफी चर्चा का विषय बन चुका है। वित्त राज्य मंत्री पंकज चौधरी ने लोकसभा में प्रश्नकाल के दौरान एक प्रश्न के जवाब में साफ-साफ शब्दों में बकाया डीए देने से इनकार कर दिया। उन्होंने कहा कि केंद्रीय कर्मचारियों और पेंशन भोगियों को महँगाई भत्ता और महँगाई राहत की तीन किस्तों का बकाया दिए जाने की अभी तो फिलहाल कोई योजना नहीं है। सरकार का कहना है कि इससे सरकार को चौंतीस हजार चार सौ दो दशमलव बत्तीस करोड़ रुपए का बचत हुआ है, जिसका प्रयोग महामारी से उबरने में किया गया है। दरअसल कोरोना काल में केंद्रीय कर्मचारियों और पेंशन भोगियों की महँगाई भत्ते और महँगाई राहत की तीन किश्तें अब तक नहीं दी गई थी। दोस्तों, जानकारी के लिए आपको बता दें कि जनवरी 2020 से जुलाई 2020 और जनवरी 2021 का महँगाई भत्ता और महँगाई राहत नहीं दी गई है। सरकार ने देश में कोरोना वायरस के दौरान कर्मचारियों के डीए को होल्ड कर दिया था। उन्होंने कहा था कि जब तक कोरोना है तो इस वजह से उनके डीए को होल्ड किया गया है। जब कोरोना महामारी के दौरान लगी तमाम पाबंदियों को हटा दिया जाएगा तो कर्मचारी अपने बकाया डीए की राशि वापस मिलने की उम्मीद जो है वो कर सकते हैं। लेकिन जब पूरी तरीके से कोरोना के जो नियम थे, गाइडलाइन थे, वो हटा दिए गए और आज तक उनके डीए जो है वो वापस नहीं हुई है, क्योंकि जो उम्मीद थी उनकी, उस उम्मीद पर जब संसद भवन के अंदर कार्रवाई चल रही थी और इस कार्रवाई के जवाब में केंद्रीय प्रश्नकाल जो मंत्री हैं उन्होंने किया, तो इसके जवाब में उन्होंने कहा कि अभी फिलहाल सरकार की ऐसी कोई योजना नहीं है कि जिससे डीए जो है उनको वापस मिल सके। कर्मचारी लंबे समय से अपने बकाया डीए राशि का इंतजार कर रहे थे, लेकिन सरकार की ओर से उन्हें मायूसी हाथ लगी है। कर्मचारी यूनियन सरकार से 18 महीने के डीए की, डीए की मांग लगातार कर रहे हैं। उनकी दलील है कि महँगाई भत्ता नहीं बढ़ाने के बावजूद कोरोना काल के दौरान अपने जान जोखिम में डालकर वो काम करते रहे हैं, लेकिन सरकार का उनके प्रति जो रवैया है वो निराशाजनक है और इस वजह से वो बेहद दुखी हैं। वो सरकार से मांग कर रहे हैं कि उनका जो महँगाई भत्ता है जो उनका हक है उनको देने की सरकार जो है उनकी जो मांगे हैं उसको पूरी की जाए। दोस्तों, इस पूरे रिपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या प्रतिक्रिया है, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।